हेलो फ्रेंड्स, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं मीठी गुड़ की पूड़ी, गुड़ और आटा से मीठी पूड़ी। ये त्योहारों में, व्रत में भी बनाई जाती हैं। ये पूड़ी बहुत खाने में टेस्टी होती हैं। ये इसे puwa भी कहते हैं। मीठी गुड़ गुड़ की पूड़ी बनाने के लिए यहाँ पर हम कुछ सामग्री लेंगे, जैसे कसा हुआ नारियल, काजू बादाम, चिरौंजी, दो चम्मच घी और मैश किया हुआ गुड़, दो चम्मच पोस्ता दाना, एक चम्मच सौंठ, एक कप दूध। लिया है गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा का हम एक डो बना लेंगे। अपना मैश किया हुआ गुड़ और उसमें गर्म दूध डाल देंगे, या फिर आप पानी से बनाएँ तो पानी को पहले गर्म कर लें, इससे गुड़ अच्छे से पिघल जाता है। और अपने हाथों से गुड़ को अच्छे से मसल दें, जिससे गुड़ का कोई भी टुकड़ा ना बचे। गुड़ की पूड़ी बहुत टेस्टी बनती है, आप एक बार ज़रूर बनाइए। वीडियो पूरा देखना। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर हम ले लिया है बादाम, काजू, चिरौंजी को मिक्सर में पीस लिया, दरदरा पीस लें, इससे पूड़ी बहुत टेस्टी बनती है और खाने में भी अच्छी लगती हैं। यहाँ पर हम दो चम्मच घी डालेंगे मोहन लगाने के लिए, इससे पूड़ी खस्ता बनती है। और एक चम्मच सौंठ, सौंठ डालने से खुशबू अच्छी आती है पूड़ी की। और एक चम्मच पोस्ता दाना और उसे हाथों से मिला देंगे। यहाँ पर हम कसा हुआ नारियल रखा था वो डाल देंगे दो बड़े चम्मच, और दो बड़े चम्मच अपना ड्राई फ्रूट का जो मिश्रण पीस कर रखा था उसको भी हम डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। ये हाथों से पूरी तरह से मिश्रण को अच्छे से मिला दें।
और जो दूध और गुड़ का घोल बनाकर रखा था, उसको हम उसमें डाल देंगे और इसका एक डो बना लेंगे। इन पूड़ियों का आटा ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है, रोटियों जैसे आटा गूंथ कर तैयार करना है, बिल्कुल जैसा आप रोटियों के लिए आटा गूंथते हैं। इसको गूंथ करके हम 10 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे पूरी तरह से अच्छे से आटा फूल जाए। इससे पूड़ी और सॉफ्ट बनती हैं और पूड़ी फटती भी नहीं है। और इसे ढक करके रख दें। जैसे ही हमारे 10 मिनट हो जाएंगे उसके बाद हम आटा को फिर से अपने हाथों से मसल लेंगे। अपने चकला और बेलन और हाथों में अच्छे से घी लगा लेंगे। घी या रिफाइंड ऑयल भी आप लगा सकते हैं। और आटा में भी थोड़ा सा घी लगा करके अच्छे से उसको मसल लेंगे। एक दो मिनट तक मसल लें। इससे पूड़ी और अच्छी बनती हैं, बिल्कुल मुलायम बनती हैं। और इसकी फिर हम अपनी लोइयाँ काट लेंगे। जितनी बड़ी पूड़ी बनाना उतनी ही हम इसकी अलग अलग पेड़ा काट लेंगे और तोड़ करके हम रख लेंगे। अब अपनी हम पूड़ियाँ बेल लेंगे। इसका गोल एक पेड़ा बना लेंगे और अच्छे से इसकी पूड़ी बेल लेंगे। पहले पेड़ा को अपने अच्छे दोनों हाथों से फैला लें और बेल लें। जैसे ही हमारी पूड़ी बेल जाएगी हम उसको एक प्लेट में रख लेंगे। ऐसे ही हम पूरी पूड़ी अपनी रखते जाएंगे। सबसे पहले आप प्लेट में घी लगा लेंगे और उसमें पूड़ी रखते जाएंगे। यहाँ पर हमने तेल रख दिया। तेल हमारा गर्म हो गया था। जब तक हम अपनी पूड़ी बेली थी तब तक हमारा तेल गर्म हो गया। अब हम अपनी पूड़ी उसमें फ्राई कर लेंगे, तल लेंगे। ये पूड़ी बहुत खस्ता बनती है, बहुत अच्छी लगती है खाने में।
हमारे ऐसे ही पूरी पूड़ी तल जाएँगी और हम रख लेंगे। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।